हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं Railway NTPC और डी ग्रुप के कंप्लीट मैथमेटिक्स के सिलेबस की। उसी सीरीज में हमारा टॉपिक चल रहा था अनुपात समान अनुपात, उसका हम देख रहे हैं पार्ट नंबर सेकंड। तो कुछ क्वेश्चन तो हमने कर लिए थे पिछले पार्ट में, बचे हुए जो क्वेश्चन है उनकी हम बात करेंगे पार्ट नंबर सेकंड में। तो देखते हैं सेकंड पार्ट में क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह आपको कह रहा है कि नौ और पच्चीस का मध्यानुपाती क्या होगा। मध्यानुपाती मतलब मीन प्रोपोर्शनल, मतलब सेकंड प्रोपोर्शनल जिसे हम कहते हैं, वो आपको पूछा जा रहा है। तो जैसा कि आपको पता है, मैंने आपको कहा था चार होते हैं, प्रथम समान अनुपात, द्वितीय समान अनुपात, तृतीय समान अनुपात और चतुर्थ समान अनुपात। ठीक है, अब चारों में से अगर कोई तीन दे रखे होते और कोई एक पूछा जाता तब तो और आसान था। ठीक है, फॉर एग्जांपल अभी इस क्वेश्चन की बात नहीं करते, आपको दे रखा होता तीन कॉमा पंद्रह कॉमा सत्रह का, आपको कहता मध्यानुपाती क्या होगा, तो आपको पता है मध्यानुपाती मतलब दूसरा वाला पूछ रहा है, तो ये हो गया हमारा पहला, दूसरा आपको पूछ रहा है उसकी जगह मैं एक्स लिख दूं और ये समान अनुपात, ठीक है, फिर ये पंद्रह और ये सत्रह। इनके लिए फॉर्मूले भी होते हैं, वो आप याद कर सकते हैं, लेकिन फॉर्मूले याद करने से अच्छा ये तरीका आप समझ लेंगे तो ज्यादा आसान रहेगा। तो दूसरा पूछा उसकी जगह एक्स लिख दिया, बाकी ये पहला हो गया, ये तीसरा हो गया और ये चौथा हो गया। दूर वालों का गुणा और पास वालों का गुणा हमें पता है, समान अनुपात में होता है ये कंसेप्ट। तो उसी कंसेप्ट को लगाते हुए तीन का सत्रह से गुणा आप इक्यावन भी लिख सकते हैं और पंद्रह का एक्स से गुणा। तीन से पंद्रह में पांच बार काट सकता हूं तो सत्रह बटा पांच आंसर आ जाता। ये तो कब होता, ये उस समय होता जब आपको तीन दे रखे होते, अभी आपको केवल दो ही दे रखे। ठीक है, अगर तीन दे रखे होते, चाहे दूसरा पूछे, तीसरा पूछे, पहला पूछे, चौथा पूछे, कोई भी पूछे आप निकाल सकते हो। लेकिन तीन की जगह दो दे रखे हो तो क्या कंसेप्ट काम में आता उसे हमें समझना है। तो देखिएगा वो क्या लॉजिक है आपका, जब आपको सिर्फ दो ही दे रखे हो तो, तो उसके लिए हम देखते हैं। हमेशा याद रखिएगा इनके लिए भी वैसे तो फॉर्मूले हैं, मध्यानुपात का फॉर्मूला होता है, ए और बी दो संख्याएं दे रखी है, उनका गुणा करके स्क्वायर रूट ले लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन ये रटने की जरूरत है नहीं आपको, क्या तरीका है वो जरा हम समझ लेते हैं। तो देखिएगा, दो नंबर जब भी दे रखे हो, <clears throat> फिर आपको चाहे मध्यानुपाती पूछे, चाहे प्रथम समान अनुपाती पूछे, चाहे तृतीय समान अनुपाती पूछे, चाहे चतुर्थ समान अनुपाती पूछे, अगर दो आपको दे रखे हैं नंबर तो उस समय तरीका क्या लगता है उसके बारे में थोड़ी सी हम चर्चा कर लेते हैं। तो ये जो समान अनुपात का चिन्ह है, इसके पहले जो आएगा वही <clears throat> इस समान अनुपात के बाद में भी लिखा जाएगा, ये जरूर ध्यान रखिएगा सिर्फ आप। कब? जब आपको केवल दो नंबर दे रखे हो, केवल दो संख्याएं दे रखी हो, तो जो समान अनुपात के पहले आएगा वही समान अनुपात के बाद में भी आएगा ही आएगा, ठीक है। चाहे फिर पहला पूछा हो, दूसरा पूछा हो, तीसरा पूछा हो या चौथा पूछा हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। चलिए, तो अब क्वेश्चन में <clears throat> दो नंबर दे रखे, तो ये वाला कंसेप्ट आपको समझ आ गया, ये वाला कंसेप्ट आपको, ये लॉजिक लगाना आपको, जब केवल दो ही नंबर हो तब, तीन नंबर हो तब तो कोई दिक्कत ही नहीं, आराम से हो जाएगा। नौ और पच्चीस का मध्यानुपाती पूछ रहा आपको, तो मध्यानुपाती मतलब दूसरा होता है, तो पहला तो ये हो गया, ठीक है, तो पहला ये हो गया तो लिख लेते हैं नौ। मध्यानुपाती पूछा मतलब दूसरा पूछा है तो उसकी जगह x लिख लेते हैं, फिर ये समान अनुपात का चिन्ह लग गया। अब जैसा कि आपको पता है, जब दो ही नंबर दे रखे हो और दो ही नंबर देकर किसी के बारे में भी पूछे तो हमको ये सिर्फ पता है एक ही बात के समान अनुपात के पहले जो लिखा जाता है वही समान अनुपात के बाद में लिखा जाएगा। तो समान अनुपात के पहले आपने x लिखा है तो बाद में भी क्या आ जाएगा x। फिर जगह बची एक नंबर एक ही बचा जो कि कितना है 25। अब हम कह सकते हैं दूर वालों का गुणा बराबर पास वालों का गुणा, या बाहरी पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल। X का x से आप गुणा करेंगे तो x स्क्वायर कहलाएगा, 25 का 9 से अगर आप गुणा करेंगे तो 225 कहलाएगा। अब x हटेगा तो उधर स्क्वायर रूट हो जाएगा, सॉरी स्क्वायर हटेगा तो उधर स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो 225 का स्क्वायर रूट वर्गमूल ले लेते हैं जो कि कितना हो जाएगा आपके 15। तो यही तो आपको पूछा था कि मध्य अनुपाती क्या होगा, जिसे हमने x कहा वो आया 15। तो ये चीज काम करेगी जब दो नंबर होंगे, तीन नंबर होंगे तो हमारा तरीका आपको पता है, एक एग्जाम्पल भी बताया मैंने अभी आपको। तो इस क्वेश्चन का आंसर आया 15, जो कि ऑप्शन कौन सा है तीसरा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 13, देखिएगा। 12 और 30 का तृतीय अनुपाती क्या होगा। कितने नंबर दे रखे हैं आपको, दो नंबर दे रखे हैं और तृतीय अनुपाती पूछ रहा है। तो तरीका आपको पता है, जब दो नंबर दे रखे हो तो समान अनुपात के जो पहले लिखा जाता है वही हम कहाँ लिखते हैं बाद में, ये हमें जरूर ध्यान रखना है जब केवल दो नंबर हो। तो नंबर है हमारे पास 12 और 30। पूछा किसके बारे में, तीसरे के बारे में, तो पहला तो हो गया 12, दूसरा क्या होगा, यही जो सीक्वेंस में लिखा हुआ उसी को लेते हैं हम 30, क्योंकि पूछा तो तीसरा है ना, तो दूसरा तो हम लिख ही देते हैं यहीं से देखकर। चलिए अब एक नियम मैंने आपको बता रखा है, अगर फॉर्मूले नहीं रटने हैं तो, और वो नियम ये है कि जब दो ही नंबर दे रखे हो तो समान अनुपात के पहले वाले को बाद में कॉपी किया जाता है। तो 30 को कॉपी कर दो हाथों हाथ यहाँ पे।
अब एक ही जगह बच रही है और एक ही कोई पूछा है तो यहां लिख दिया हमने x। तो बाहर वालों का गुणा बराबर बीच वालों का गुणा, आपको पता है ये कंसेप्ट होता है। अब ये देखने में ऐसा लग रहा है, पूछा तो तृतीय अनुपाती है लेकिन निकल तो ये चतुर्थ अनुपाती रहा है। तो जब दो ही नंबर दे रखे हो तो थर्ड और फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालने का तरीका सेम होता है। चलिए अब आंसर क्या आएगा, 12 का x से गुणा कर लेते हैं तो 12x, 30 का 30 से अगर गुणा करोगे तो 900 होगा। ठीक है, आप चाहो तो 900 भी लिख सकते हो और नहीं तो इस तरह से लिख के भी आंसर ला सकते हैं। अब कटने के लिए जो है उन्हें काट लेते हैं तो देखते हैं 6 से गया दो बार, 6 से गया पांच बार, दो से ये गया कितना 15, 15 का 5 से गुणा कर लेते हैं तो ये हो गया 75 75, जो कि ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा, चौथा। ठीक है, चलिए ये था 13 नंबर क्वेश्चन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 14 की। देखिए तीन नंबर आ चुके हैं इस बार, तो ये तो आसान हो गया क्वेश्चन एकदम। तीन कॉमा चार कॉमा पंद्रह का चतुर्थानुपाती क्या होगा, तो तीन कॉमा चार कॉमा पंद्रह का चतुर्थानुपाती पूछा है तो नंबर आपको तीन दे रखे हैं, तब तो और भी आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। तो चौथा पूछा है ना, तो पहला तो ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, क्योंकि जो पूछा है उसको x मानना है। ठीक है, और तीन नंबर दे रखे हैं तो वो समान अनुपात के पहले वाले को उसके बाद में लिखने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि तीन नंबर तो दे ही रखे। अब चौथा पूछा है तो फिर ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा। अगर यही नंबर देकर तीसरा पूछता तो ये पहले पर लिखते, ये दूसरे पर लिखते, तीसरे पर x लिख, x लिख देते और चौथे पर पंद्रह लिख देते। पूछा चौथा है तो वहां लिख देते हैं x। बाहर वालों का गुणा बराबर मध्य पदों का गुणनफल, तो तीन का x से कितना थ्री एक्स, पंद्रह का चार से कितना साठ, इसको मैं कैंसिल कर लूं तो कितना आ गया ट्वेंटी टू जीरो। X की वैल्यू कितनी आ गई बीस। यही तो पूछा था आपको चतुर्थ समान अनुपाती, जिसको हमने x माना था, कितना आया बीस। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह के बारे में। इसका जो ये कंसेप्ट है, अभी जो कंसेप्ट नया था वो तो मैंने आपको इस पार्ट सेकंड में समझा दिया, लेकिन प्रथम समान अनुपात या यूं कह दें हम समान अनुपात प्रोपोर्शनल का क्या कंसेप्ट होता है, कैसे ये बाहर वालों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल होता है, ये पार्ट फर्स्ट में आपको स्टार्टिंग में मिल जाएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिएगा जरा। दो संख्याओं का अनुपात है हमारे पास दो अनुपात तीन, ठीक है, दोनों संख्याओं में आठ जोड़ा जाए तो उनका अनुपात बन जाता है तीन अनुपात चार, तो संख्याएं क्या है वो हमें बतानी है। तो करने के दो तरीके हैं, एक तरीका तो ये है कि आप ऑप्शन से कर लें और एक तरीका ये है कि आप मेथड से कर लें। आपको कह रहा है संख्याओं का अनुपात है कितना, दो अनुपात तीन है।
ठीक है, हर एक संख्या में आठ जोड़ा जाए तो उनका अनुपात तीन अनुपात चार हो जाता है। तो ऑप्शन से कैसे होगा? ऑप्शन से इस तरीके से होगा कि वो ऑप्शन लेना जिसका अनुपात दो अनुपात तीन हो और फिर उनमें आठ जोड़ने पर नया अनुपात तीन अनुपात चार आ जाए। तो पहला ऑप्शन देखें दो अनुपात तीन है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोनों में आठ जोड़ूं तो दो में आठ जोड़ा तो दस हो गया, तीन में अगर आठ जोड़ूं तो ग्यारह हो जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब इसका तो अनुपात तीन अनुपात चार नहीं आएगा, तो ये तो आंसर नहीं है। अभी ऑप्शन से कर रहे हैं, मेथड से भी देख लेंगे। चार और छह अनुपात दो अनुपात तीन आ रहा है पहले। अब आठ जोड़ने पर तीन चार हो जाना चाहिए, तो आठ जोड़ लेते हैं, आठ और चार कितना बारह, फिर छह में आठ जोड़ लूं तो आठ और छह अगर करूंगा तो कितना हो गया चौदह, तो बारह और चौदह किया तो ये कितना आ रहा है छह और सात आ रहा है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। क्या ये अभी आपको दो अनुपात तीन दिख रहा है? बिल्कुल, चार से जाने पर दो और तीन दिख रहा है। अब इसमें आठ जोड़ूं तो ये कितना हो गया सोलह, और बारह में आठ जोड़ूं तो ये कितना हो गया बीस। चार से कटने पर चार अनुपात पांच आएगा, लेकिन तीन अनुपात चार बोल रहा है, तो ये भी आंसर नहीं हुआ। तो फिर आंसर कौन सा दिख रहा है? Fourth option. क्या ये अभी आपको दो अनुपात तीन दे रहा है? बिल्कुल, आठ से कटने पर दे रहा है दो अनुपात तीन। अब इनमें आठ जोड़ने पर तीन चार होना चाहिए, तो सोलह में आठ जोड़ो, सोलह में आठ जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा चौबीस, और चौबीस में अब आप आठ जोड़ोगे तो चौबीस में आठ जोड़ने पर कितना बनेगा आपके थर्टी टू। क्या ये आपके बनेगा तीन और चार, आठ से कटने पर ये गया तीन बार और आठ से कटने पर ये गया कितना चार बार। तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा सही है? चौथा सही है। ये तो था ऑप्शन वाला मेथड, ठीक है। तो ऑप्शन से किया फोर्थ आ गया सिक्सटीन एंड ट्वेंटी फोर, और मेथड से करना है तो वो भी हम समझ लेते हैं। देखिएगा कैसे होगा मेथड से। संख्याएं दो और तीन के अनुपात में है, तो संख्याएं हैं टू एक्स और क्या थ्री एक्स। अब हर एक संख्या में आठ जोड़ा गया तो टू एक्स में आठ जोड़ा तो टू एक्स प्लस आठ ही होगा, और थ्री एक्स में आठ जोड़ा तो थ्री एक्स प्लस आठ होगा, ठीक है। चलिए अब इन नई संख्याओं का अनुपात लूंगा तो प्रश्न के अनुसार ये नया अनुपात तीन अनुपात चार आ रहा है, तो ये लीजिए तीन अनुपात चार। अब कुछ नहीं, x की वैल्यू आपको निकालनी है सॉल्व करके, और फिर टू एक्स और थ्री एक्स संख्या है तो x में दो का और x में तीन का गुणा करना, आपका आंसर आ जाएगा। तो x की वैल्यू कैसे निकलेगी? क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से चार का दो से कितना आठ एक्स, आठ चौक बत्तीस, तीन का इससे कितना नौ एक्स और आठ का तीन से चौबीस। ये आठ एक्स है, ये नौ एक्स है, उधर जाकर एक्स हो गया, ये ट्वेंटी फोर इधर लेकर आ जाए तो ये कितना हो जाएगा आपके, ये हो जाएगा थर्टी टू में से ट्वेंटी फोर चला गया तो कितना रहेगा एट। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई एट, तो इसका मतलब आठ का तीन से चौबीस और आठ का दो से सोलह, तो सोलह और चौबीस चौथा ऑप्शन मैच कर रहा है। तो आप ऑप्शन से करें या मेथड से करें, आपकी चॉइस है। एक्स आ गया आठ, तो नंबर आ गया आपके दो इंटू आठ सोलह, तीन इंटू आठ कितना चौबीस। तो पहला ये, दूसरा ये, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, यदि x और y का अनुपात तीन अनुपात दो है तो x प्लस वाई अनुपात x माइनस वाई क्या होगा। बहुत आसान है, x और y का अनुपात पता है ना, तो इसमें x और y की वैल्यू रख दीजिए। पर ये तो अनुपात है, वैल्यू कैसे रख दें? आप देख पा रहे हैं ऊपर और नीचे दोनों जगह x और y की घातें पावर जो है एक समान है, तो जो अनुपात है उसे ही वैल्यू मानकर रखा जा सकता है जब घातें एक समान हो। तो रखते हैं, आपको कह रहा है x plus y upon x minus y। x कितना है तीन है, y कितना है दो है, तो यहाँ लिख लेते हैं तीन प्लस दो और तीन माइनस तीन और दो कितना पाँच, तीन माइनस दो कितना एक, तो पाँच बटा एक या पाँच अनुपात एक कह दीजिए, एक ही बात है, जो कि आपका ऑप्शन हो गया कौन सा, ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है, चलिए बात करते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन की। क्या कह रहा है सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए, आपको कह रहा है यदि x अनुपात y बराबर y अनुपात z है तो x का मान क्या होगा। तो जैसा कि आपको पता है x अनुपात y है तो x बटा y लिख सकता हूँ, y अनुपात z है तो उसको y बटा z लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर वैल्यू किसकी निकालनी है, x की, तो x को अकेला छोड़ देते हैं, तो x यही रह जाएगा तो अकेला ही हो जाएगा। Y का ऊपर वाले y से वज्र गुणा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कितना, y स्क्वायर अपॉन में कितना z, तो यही पूछा था, आ गया y स्क्वायर अपॉन z, जो कि ऑप्शन कौन सा आपका तीसरा ऑप्शन। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, यदि x y, इसको अगर रीड करें तो कैसे करेंगे, x अनुपात y समान अनुपात पांच अनुपात दो है तो eight x plus nine y ratio eight x plus two y का मान क्या होगा। तो सबसे पहले तो जो दे रखा है उसको थोड़ा ढंग से लिखकर देखते हैं। ठीक है, तो क्या लिख सकते हैं, यही है। अब जैसा कि आपको पता है बाहर वाले पदों का गुणनफल बराबर मध्य पदों का गुणनफल होता है, तो टू का x से टू एक्स और फाइव का y से फाइव वाई, तो x अपॉन वाई जो Ratio हमको पिछले वाले क्वेश्चन में सीधा सीधा दे रखा था वो इस बार Ratio अनुपात हमने निकाला और वो निकल कर आया x अपॉन वाई कितना पांच बटा दो। ठीक है, तो x का मान पांच और y का मान दो रख दीजिए, जो पूछा है उसमें आपका आंसर आ जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ऊपर और नीचे मैं देख सकता हूं घातें जो है, पावर जो है वो एक समान है, तो एक समान है तो जो अनुपात है उसी को हम वैल्यू मानकर रख सकते हैं। तो रख लेते हैं इसमें।
क्या है ये जो पूछा है एट एक्स, तो x कितना दिख रहा है आपको पांच, तो ये लीजिए पांच, प्लस नाइन वाई, वाई कितना दिख रहा है आपको टू, तो ये लीजिए टू। नीचे लिख सकते हैं eight x plus two y, बस इसे सॉल्व करना, आंसर आ गया आपका। आठ का पांच से कितना चालीस, नौ का दो से कितना अठारह, चालीस और अठारह कितना अट्ठावन, ठीक है। फिर आठ का पांच से कितना चालीस और दो का दो से कितना चार, तो चालीस और चार कितना चौवालीस, मतलब फोर्टी फोर। अब उसमें कटने के लिए कुछ है तो काट कर देख लेते हैं। तो काटने के लिए इसमें देखें तो ये दो से गया, ये भी दो से ही जाएगा, ठीक है, ये दो से गया दो बार और ये अठारह तो ट्वेंटी नाइन, तो twenty nine ratio twenty two, twenty nine बटा ट्वेंटी टू लिखा हुआ है, या फिर यूं बोल दो उनतीस अनुपात बाईस, तो भी एक ही बात होगी, तो ऑप्शन मैच कर जाएगा आपका कौन सा, ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक है। बाईस अनुपात उनतीस नहीं, उनतीस अनुपात बाईस ही होगा, जो कि कौन सा है, सेकंड ऑप्शन। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर आपको कह रहा है कि एक बैग में पचास पैसे, पच्चीस पैसे और एक रुपए के सिक्के हैं, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से समझिएगा। देखिए तीन तरह के सिक्के हमारे पास, पचास पैसे, पच्चीस पैसे और एक रुपए के सिक्के हैं हमारे पास। किस अनुपात में है, पांच अनुपात छह अनुपात दो के अनुपात में। तो पांच अनुपात छह अनुपात दो के अनुपात में है। ये है सिक्कों की संख्या का अनुपात, Ratio of number of coins, ठीक है। बैग में कुल राशि कितनी है, बयालीस रुपए, फोर्टी टू रुपीज हमारे पास टोटल क्या है, अमाउंट है। तो आपको पूछ रहा है पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। तो देखिएगा, हमें पता है अनुपात का बेसिक कंसेप्ट क्या होता है, जो ऊपर आता है उसी के अनुसार अनुपात कहाँ आता है, नीचे। तो ऊपर अगर आप देखें तो बयालीस टोटल क्या है, अमाउंट है, आपके पास राशि है, रुपए है, और आपके पास अनुपात अगर मैं पांच और छह इनको जोड़कर ग्यारह और दो मैं तेरह बोलकर बयालीस बटा तेरह लिख दूं तो क्या ये सही होगा? नहीं। क्यों? आपने लिखा तो नीचे तीनों का टोटल ही है, लेकिन टोटल आपने उन सिक्कों की संख्या के अनुपातों का लिखा है, और ऊपर तो आप देख रहे हैं उन सिक्कों के लिए जो टोटल रकम है, अमाउंट है, उसका टोटल है। तो ऊपर अगर टोटल रकम का है तो नीचे आपके पास अनुपात भी उनकी रकम का ही होना चाहिए। तो ये तो संख्या का अनुपात है, तो इस संख्या के अनुपात को रकम के अनुपात में बदलते हैं। तो कैसे बदलेंगे, रकम से गुणा करके।
तो रकम से गुणा कर लेते हैं। कैसे होगा गुणा देखिएगा, 50 पैसे है तो 50 पैसे रुपए में किसके बराबर होते हैं, आधे रुपए के, एक बटा दो के, तो गुणा करवा दिया एक बटा दो से। 25 पैसे हैं तो 25 पैसे रुपए में किसके बराबर होते हैं, पैसों को रुपए में बदलना है तो 100 का भाग दे देते, तो 25 में 100 का भाग दिया एक बटा चार, तो 25 पैसे रुपए में बराबर हो गए एक बटा चार के। और एक रुपए की रकम तो एक ही होती है तो एक से ही गुणा कर लिया। अब यहाँ अगर कुछ कैंसिल होने के लिए या सरल होने के लिए है तो वो हम करके देख लेते हैं। ये गया दो से, ये भी गया दो से, और कुछ कटने के लिए नहीं है तो एज इट इज रह जाएगा। तो चलिए देखते हैं अब इनका Ratio क्या आया। ये आ गया फाइव बाई टू, ये आ गया थ्री बाई टू और ये क्या है टू। ठीक है, अब ये जो टू है कहाँ चला जाएगा उधर, तो ये आ जाएगा पांच अनुपात तीन, ये दो इधर चला गया, कोई सा भी दो ले लो एक ही बात है, तो दो इंटू दो कितना हो गया चार। तो ये जो अनुपात आया है ये अनुपात है हमारा किसका, रकम का, किसके लिए, पचास पैसे, पच्चीस पैसे और एक रुपए के लिए। और ये जो पांच छह और दो आपको दे रखा था ये था अनुपात किसका, संख्या का, सिक्कों की संख्या का। ये रकम का अनुपात आ गया। अब जो हम बयालीस के नीचे इनके अनुपातों का टोटल लिख रहे थे वो गलत था, क्योंकि संख्या थी ये सिक्कों की, ये रकम है सिक्कों की। तो अब हम लिख सकते हैं टोटल है फोर्टी टू रुपीज, तो नीचे इनका टोटल लिख लेते हैं, पांच और चार नौ और तीन कितना हो गया ये बारह। मल्टीप्लीकेशन में जिसके बारे में बात की है उसका लिखना है, किसके बारे में बात की है, पच्चीस पैसे के बारे में बात की है। तो पच्चीस पैसे के लिए अगर मैं देखूं तो मेरा अनुपात कितना है तीन, तो गुणा में कितना आएगा तीन आएगा। ठीक है, अब देखें तो ये कैंसिल हो रहा है, बारह से छह से कैंसिल करूं दो बार, छह से इसको भी कैंसिल कर सकते हैं, कितनी बार चला जाएगा ये छह से सात बार। ठीक है, सात का तीन से गुणा किया इक्कीस बटा में कितना दो, तो इक्कीस बटा दो का मतलब कितने रुपए हो गए, ये हो गए दस पॉइंट पांच रुपए, सॉरी दस पॉइंट, ठीक है हाँ दस पॉइंट पांच रुपए हो गए, साढ़े दस रुपए हो गए, ये है रुपए, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो इक्कीस बटा दो का मतलब हो गया साढ़े दस रुपए। ठीक है, अगर साढ़े दस रुपए की बात करें तो साढ़े दस रुपए की अगर हम बात करें तो ये रुपए आए हैं, आपको सिक्कों की संख्या देखनी है। तो अब इसके बाद में थोड़ा सा सिर्फ आपको यही देखना है कि हमने किसके लिए निकाला था, पच्चीस पैसों के लिए, तो दस पॉइंट पांच रुपए है या साढ़े दस रुपए है ये हम कह रहे हैं। तो एक रुपए में पच्चीस पैसे के चार सिक्के होते हैं, तो दस रुपए में कितने सिक्के हो गए, चालीस सिक्के, और ऊपर कितना है आधा रुपया है, पचास पैसे हैं, तो पच्चीस पैसे पचास पैसे में दो सिक्के होंगे तभी बनेगा। तो इसका मतलब टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स कितने हो गए, टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स हो गए फोर्टी टू।
फिर से बताता हूं, देखिएगा, साढ़े दस रुपए आए हैं, पच्चीस पैसे के सिक्के के रूप में है, तो एक रुपए में पच्चीस पैसे के चार सिक्के, तो दस रुपए में कितने हो गए, चालीस, दस इंटू चार चालीस। ऊपर कितना है, आधा रुपया और है, मतलब पचास पैसे और है, तो पच्चीस पैसे के दो सिक्के होते हैं तब पचास पैसे बनते हैं, तो चालीस और दो बयालीस क्या हो गए, सिक्के हो गए टोटल पच्चीस पैसे के। यही पूछा था, तो ऑप्शन कौन सा सही है आपका, सेकंड ऑप्शन। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर टू जीरो ट्वेंटी, देखिएगा, मध्य अनुपाती पूछ रहा आपको 0.32 और 0.02 का। तो तरीका आपको पता है, नंबर कितने दे रखे हैं आपको, नंबर दे रखे हैं सिर्फ दो, तो जब दो ही नंबर दे रखे हो तो हम क्या करते हैं, जो समान अनुपात के पहले लिखते हैं उसी को रिपीट करते हैं समान अनुपात के बाद में। तो दो नंबर है, मध्य अनुपाती मतलब दूसरा पूछा है, तो पहले में तो कोई दिक्कत नहीं है, वो तो एज इट इज लिख लो। दूसरा आपको पूछा है तो उसकी जगह एक्स लिख लो, और ये समान अनुपात का चिन्ह, जब दो ही नंबर हैं तो इसको हाथों हाथ यहाँ कॉपी कर लेते हैं, बचा एक जगह नंबर बचा एक, तो लिख लेते हैं उसको भी यहाँ पर। तो इस तरीके से हम सीधा सीधा आंसर कर सकते हैं। तो x इंटू एक्स कितना होगा, एक्स स्क्वायर होगा, और 0.32 का 0.02 से मल्टीप्लीकेशन करोगे तो पॉइंट वन छोड़िए, बत्तीस का दो से किया कितना हुआ, चौसठ, सिक्सटी फोर आ गया। ठीक है, अब जब इसका इससे गुणा करेंगे तो आप देख सकते हैं इसका पॉइंट हटेगा तो नीचे दो जीरो लगेंगे, इसका भी पॉइंट हटेगा तो नीचे और दो जीरो लगेंगे, तो फाइनली नीचे जीरो कितने होंगे, चार। तो गुणा होने के बाद में जो नंबर आएगा उस नंबर में भी पॉइंट के बाद चार अंक होने चाहिए। क्यों? क्योंकि नीचे चार जीरो है, तो इसे मैं लिख सकता हूं पॉइंट जीरो जीरो सिक्स फोर। ठीक है, यहां तक। चलिए अब स्क्वायर हटेगा तो स्क्वायर रूट होगा, तो स्क्वायर रूट पॉइंट और जीरो इनको भूल जाइए एक बार के लिए। चौसठ का तो कितना होता है, आठ होता है। ठीक है, यहाँ तक। अब पॉइंट हटेगा तो नीचे चार जीरो लगेंगे, तो चार जीरो लगेंगे तो चार जीरो का मतलब हो गया आपके कितना, दस हजार। तो दस हजार का अगर स्क्वायर रूट ले ले हम, जैसे ये चार जीरो लगे हुए हैं तो इसका मतलब हो गया दस हजार, तो इसका स्क्वायर रूट ले ले अगर हम, तो इसका स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड, और वन हंड्रेड नीचे होगा तो इसका मतलब पॉइंट के बाद दो अंक आने चाहिए, तो आंसर हो जाएगा पॉइंट जीरो एट, जो कि ऑप्शन आपका मैच कर रहा है ऑप्शन नंबर कौन सा, चौथा। ठीक है, चलिए पॉइंट का ही कमाल है थोड़ा बहुत जो है, बाकी तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, देखिए जरा।
वो क्वेश्चन आया है वापस जो अभी हमने देखा था। आपको कह रहा है एक पर्स में एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे और बीस पैसे के सिक्के हैं, जो कि एक अनुपात दो अनुपात चार के अनु चार अनुपात पांच के अनुपात में है। ठीक है, एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे और बीस पैसे इसके Ratio में है। किस Ratio में? One two four five, one two four और फाइव। ठीक है, अब ये जो अनुपात है ये अनुपात है इनकी संख्या का, ये ध्यान रखिएगा। तो इस संख्या के अनुपात को नंबर ऑफ कॉइन्स का Ratio है, इसको आपको अमाउंट में चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि टोटल जो हमारे पास है वो टोटल क्या है, रकम है, टोटल अमाउंट है, इसलिए। आगे आपको क्या कह रहा है, अगर सभी सिक्कों का कुल मूल्य चार सौ रुपए है तो बीस पैसे के सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या से कितनी अधिक है। चलिए अभी देख लेते हैं। तो देखिएगा, ये जैसा कि आपको दिख रहा है कि ये जो अनुपात है ये संख्या का अनुपात है, टोटल हमें रकम दे रखा है। अगर टोटल संख्या ही दे रखी होती, अभी ऐसा बोल देता कि कुल चार सौ सिक्के हैं उस पर्स में, तो फिर तो बहुत आसान था क्वेश्चन, कोई दिक्कत ही नहीं थी। टोटल चार सौ सिक्के हैं तो इन सब का टोटल करके नीचे लिख लेते हैं पाँच चार नौ एक दस और ये बारह। और क्या पूछ रहा आपको, बीस पैसे के सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या से कितनी अधिक है, तो बीस पैसे के सिक्कों की संख्या के लिए पांच है, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या के लिए चार है अनुपात, अंतर पूछ रहा है तो गुणा में एक। इसको सॉल्व कर लेते हैं, आंसर आ जाता। ये कब होता, जब आपको चार सौ रकम ना देकर चार सौ रुपए ना देकर चार सौ सिक्कों की संख्या दे रखी होती। लेकिन वो आसान क्वेश्चन है, वो तो आप कर लेंगे, इसीलिए क्वेश्चन ये है कि चार सौ रुपए है तो रकम है, तो इसे भी रकम में लेकर आ जाऊं अनुपात को, तो रकम में लाना है तो रकम से गुणा करना पड़ेगा। तो एक रुपए की रकम एक ही होती है तो एक से गुणा, पचास पैसे की रकम होती है एक बटा दो रुपए, तो कर लिया एक बटा दो से गुणा। कैसे होती है एक बटा दो रुपए? एक बटा दो रुपए इस तरह से होती है कि पचास पैसे को रुपए में बदलना है तो सौ का भाग दो, तो पचास बटा सौ एक बटा दो। पच्चीस पैसे की रकम होती है एक बटा चार और बीस पैसे की रकम होती है एक बटा पांच, क्योंकि बीस पैसे हैं, रुपए में बदलोगे तो सौ का भाग दोगे तो एक बटा पांच रुपए आ जाएंगे। ठीक है, चलिए अब कुछ कटने के लिए है तो उनको कैंसिल कर लेते हैं। तो दिख रहा है काफी कुछ यहाँ कैंसिल होता हुआ, कैंसिल हो गया आपस में। तो Ratio अगर मैं देखूं फाइनली क्या आया इनका, इनका फाइनली Ratio हम कह सकते हैं वन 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 और वन।
इसका मतलब जो इनकी रकम का अनुपात आया वो इनकी रकम का अनुपात क्या आया, one ratio one ratio one ratio one. इसका मतलब जो चार सौ रुपए हैं वो सौ रुपए सौ रुपए सौ रुपए सौ रुपए इस तरीके से होंगे। सौ रुपए एक एक रुपए के सिक्के होंगे, सौ रुपए पचास पैसे के सिक्के होंगे, सौ रुपए पच्चीस पैसे के सिक्के होंगे और सौ रुपए बीस पैसे के सिक्के भी होंगे। ठीक है, तब चार सौ रुपए पूरे हो जाएंगे क्योंकि रकम बराबर टूटी है तो चार सौ रुपए सौ सौ रुपए हर तरह के सिक्के आपको मिल जाएंगे। अब हमारा क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि बीस पैसे के सिक्कों की संख्या और पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या जो है कितनी अधिक है। तो सिंपल सा है, देखिएगा बीस पैसे है तो बीस पैसे का मतलब मुझे पता है कि एक रुपए में बीस पैसे के कितने सिक्के होते हैं। एक रुपए में बीस पैसे के कितने सिक्के बनेंगे? पांच सिक्के। बीस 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 फिर बीस, और अगर हम इस तरह से देखें तो बीस इंटू पांच करने पर सौ बनता है, तो सौ पैसे मिलाकर एक रुपया बनता, यही बात है। तो इसका मतलब एक रुपए में जैसे पचास पैसे के दो सिक्के होते हैं, पच्चीस पैसे के चार सिक्के होते हैं, एक रुपया का एक सिक्का होता है, वैसे ही बीस पैसे के सिक्के कितने होंगे? पांच। तो बीस पैसे के सिक्के एक रुपए में पांच होते हैं, तो बीस पैसे के लिए रुपए कितने हैं? चार सौ टोटल है, हर एक के सौ सौ है। तो इसका मतलब टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स अगर मैं देखूं, एक रुपए में पांच सिक्के हैं तो सौ रुपए में सिक्के हो गए पांच सौ। कोई दिक्कत ही नहीं है, वर्बली भी कर सकते हैं। फिर पच्चीस पैसे की बात कर रहा है तो हमें पता है कि एक रुपए में पच्चीस पैसे के चार सिक्के होते हैं, ठीक है, तो पच्चीस पैसे के लिए रुपए टोटल कितने हैं? सौ। तो जब एक रुपए में चार सिक्के होते हैं पच्चीस पैसे के, तो सौ रुपए में कितने सिक्के होंगे? चार सौ। तो आपको यही तो पूछा है ये कितने अधिक है, तो साफ दिख रहा है कितने सिक्के अधिक है, सौ सिक्के अधिक है। तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर पहला। तो ये बिना लिखे भी हम कर सकते थे, लिख कर बता दिया अच्छे से समझ में आ जाए इसलिए। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी टू के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, देखिएगा, वही सिक्के पैसों के लिए क्वेश्चन है। चलिए, एक बैग में पच्चीस पैसे और दस पैसे के सिक्के छह और सत्रह के अनुपात में है। दो तरह के पैसे के हैं हमारे पास, एक तो पच्चीस पैसे और एक दस पैसे। क्या है अनुपात? छह अनुपात सत्रह। किनका अनुपात है? संख्या का।
रकम का होता तो ये बोलता और नहीं बोल रहा है, इसका मतलब नंबर ऑफ कॉइन्स का ही Ratio है। यदि बैग में टोटल रुपए कितने हैं 16, ठीक है, तो 10 पैसे के सिक्कों की संख्या क्या होगी? तो जैसा कि आपको पता है टोटल अगर हमारे पास रुपए हैं, रकम है, तो ये अनुपात भी रकम का ही होना चाहिए, तो रकम का तो है नहीं, तो बना लेते हैं कैसे, रकम से गुणा करके। 25 पैसे इसका मतलब एक बटा चार से गुणा करो, 10 पैसे हैं तो 10 पैसों को रुपए में बदलना है तो 10 में 100 का भाग दे दो, एक बटा दस हो जाएगा। तो 10 पैसे का मतलब रुपए में होता है एक बटा दस, ठीक है यहाँ तक। चलिए अब इसको अगर कुछ कैंसिल हो रहा है तो करके देख लो, ये गया 3 और ये गया 2, तो ये क्या आ गया अब हमारे पास तीन बटा दो और ये आ गया सत्रह बटा दस, ठीक है यहाँ तक। अब आप चाहो तो 2 से 10 यही काट लो, 5, फिर 5 का 3 से गुणा कर लो कितना 15, और ये कितना हो गया 17। और सॉल्व करने बैठे हो तो वैसे भी कर सकते हो, 3 का 10 से कितना 30 और 2 का 17 से कितना 34। अब आप काटोगे तो 15 और 17 ही आएगा, ठीक है, जैसे भी करें आप। तो ये जो अनुपात आया ये अनुपात किसका आया, अब रकम का हमारे पास आया है, ठीक है यहाँ तक। तो रकम 25 पैसे और 10 पैसे के लिए अगर हम देखें अनुपात 15 और 17 है, तो रकम तो हमें टोटल दे रखी है, तो नीचे इन दोनों की रकम के अनुपातों का टोटल आएगा। 15 और 17 कितना हो गया 32, तो 32। तो ये 16 रुपए है, तो नीचे इनका टोटल लिख दिया रकम का। किसके बारे में पूछ रहा है वो, 10 पैसे के बारे में। तो 10 पैसे के लिए अगर मैं देखूं तो अनुपात कितना है 17, तो गुणा में कर लेंगे 17। 16 का ये दो बार 17 बटा दो हुआ है, तो 17 बटा दो मतलब कितना हो गया, इसे हम कह सकते हैं 8.5 रुपए। लेकिन हमें रुपए पूछे ही नहीं गए हैं यहाँ पर, हमें तो पूछे गए हैं सिक्कों की संख्या, ठीक है। तो साढ़े आठ रुपए जो है वो 10 पैसे के सिक्कों के रूप में है। तो आप सिंपल सा ये देख सकते हैं, एक रुपए में 10 पैसे के 10 सिक्के होते हैं, तो 8 रुपए में कितने सिक्के होंगे 80, और ऊपर का आधा रुपया है मतलब 50 पैसे हैं। तो जब एक रुपए में 10 पैसे के 10 सिक्के हैं तो 50 पैसे में 10 पैसे के कितने सिक्के हुए 5। तो मैं सीधा सीधा कह सकता हूं 85 जो है वो नंबर ऑफ कॉइन्स हमारा हो जाएगा, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर चौथा। सिंपल सा है, एक रुपए में 10 पैसे के 10 सिक्के हैं, ठीक है, तो 8 रुपए में कितने होंगे 80, और बचा कितना 50 पैसा, तो उसमें कितने होंगे 5, या फिर 8.5 का 10 से गुणा कर लो तो भी 85 आ जाएगा, जैसा आपको सही लगे। तो आंसर आ गया 85 कॉइन्स, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर चौथा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट 23।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 23, देखिएगा जरा। तीन संख्याओं का अनुपात आपको दे रखा है दो अनुपात तीन अनुपात चार तथा उनके वर्गों का योग है आपके पास 116, तो वो संख्याएं क्या होगी। दो तरीके हैं इस तरह के सवाल को करने के, एक तो आप ऑप्शन से कर लो और दूसरा आप मेथड से कर लो। ऑप्शन से कैसे, दो तीन चार का अनुपात आना चाहिए पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन उनके वर्गों का योग करने पर 116 आना चाहिए। तो दो तीन चार, फर्स्ट ऑप्शन देखूं तो दो तीन और चार आ तो रहा है, अनुपात तो दो तीन चार आ रहा है, तो अब इनके वर्गों का योग कर लो, क्या 116 आएगा। आठ का स्क्वायर चौसठ, छह का स्क्वायर छत्तीस और चार का स्क्वायर सोलह। तो आठ का स्क्वायर आपने किया चौसठ, चार का कितना सोलह और छह का कितना छत्तीस, तो छह और साठ और तीस नब्बे और ये सौ और ये एक सौ सोलह तो मैच कर गया, तो पहला ही ऑप्शन हो गया हमारा, तो आगे जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। और अगर पहला ये ऑप्शन बाद में होता, पहले ये होता अगर, तो हम चेक कर लेते क्या दो तीन चार आ रहा है, अनुपात ही नहीं आ रहा दो तीन चार, बात ही खत्म हो गई। यहाँ अगर देखते तो क्या दो तीन चार आ रहा है, तीन से कटने पर दो तीन चार जरूर आ रहा है। उनके वर्गों का योग 116 हो रहा है क्या, नहीं, बारह का स्क्वायर ही 144 होता है, तो अभी ये तो जुड़ने बाकी है तो ये भी नहीं होता। और वैसे ही इनको भी देख, ठीक है। और मेथड से देखना है तो कैसे करेंगे, तो मेथड से देखना है तो तरीका ये रहेगा कि तीन नंबर है आपके पास, दो तीन और चार के अनुपात में, तो नंबर है कौन से, टू एक्स, थ्री एक्स और आपका फोर एक्स, कोई दिक्कत नहीं। अब इनके वर्गों का योग, तो इसका वर्ग करेंगे फोर एक्स स्क्वायर, इसका करेंगे नौ एक्स स्क्वायर और इसका करेंगे सोलह एक्स स्क्वायर। अब इनका योग, ये लीजिए योग, ये इतनी चीजें एग्जाम में लिखने की जरूरत नहीं है, ये सारा काम बिना लिखे भी आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें लिखने जैसा अभी तक कुछ था नहीं। अनुपात लिखा हुआ है, उनके वर्गों का योग करके डायरेक्ट अभी योग करके भी जो आ रहा है वो वैल्यू आप लिख सकते हैं। तो इनको ऐड कर लेते हैं, तो ये कितना हो गया, सोलह और चार बीस और नौ कितना उनतीस, ट्वेंटी नाइन एक्स स्क्वायर और ये कितना एक सौ सोलह। कितनी बार कट जाएगा ये अगर देखें हम तो ये आपका कैंसिल हो जाएगा सीधा सीधा, कितनी बार, चार बार, ठीक है। तो x का मान कितना आ गया, दो आ गया। जब x का मान ही दो आ गया तो नंबर भी आ गए, टू एक्स है तो टू इंटू टू कितना फोर, थ्री एक्स है तो थ्री इंटू टू कितना सिक्स, फोर एक्स है तो फोर इंटू टू कितना एट, तो चार छः आठ, मतलब ये पहला ऑप्शन सही हो गया। तो मेथड लगाएं तो ये रहा और ऑप्शन लगाएं तो वो भी मैंने आपको बता दिया। चलिए देखते हैं ट्वेंटी फोर नंबर क्या कह रहा है आपको।
ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, सिंपल से क्वेश्चन है, वर्बली किए जा सकने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। मैंने आपको बताया था पार्ट फर्स्ट में Ratio and Proportional अनुपात और समान अनुपात पहला भाग आप देखेंगे तो उसमें हमने देखा है घनानुपात मतलब इन्हें हम कहते हैं क्या, जैसे कि मूलानुपात, सॉरी घनानुपात, वर्गानुपात, ठीक है, वर्ग मूलानुपात, घन मूलानुपात हमने देखा है। तो इन्हें हम कहते हैं क्या, ट्रिपलेट, ठीक है, ट्रिपलेट Ratio, डुप्लेट Ratio जो कि हम कह रहे थे, या डुप्लीकेट Ratio, ट्रिप्लिकेट Ratio ये बोल दीजिए। और घन मूलानुपात बोलता है तो सब ट्रिप्लिकेट Ratio, और वर्ग मूलानुपात बोलता है तो हम उसे क्या बोलते हैं, सब डुप्लीकेट Ratio. और व्युत्क्रमानुपात इनवर्स Ratio भी हमने देखा था, और मिक्स Ratio या कंपाउंड Ratio जिसे मिश्रित अनुपात कहते हैं वो भी हमने समझा था। तो चलिए देख लेते हैं, देखना क्या है इसमें, तो सीधा आपको आंसर करना। घनानुपात है मतलब दिए गए अनुपातों का घन करके लिख दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो तीन का घन आप देख सकते हैं और चार का घन भी आप देख सकते हैं। तो तीन का घन होता है सत्ताईस, चार का होता है चौसठ, क्या कुछ कटने के लिए है क्या नहीं, तो ऑप्शन हो गया सेकंड। चलिए, और इसका बेसिक जो है वो पार्ट फर्स्ट में आपको मिल जाएगा, टाइप ऑफ Ratio जब हमने पढ़ा था, अनुपातों का प्रकार जब हमने देखा था। देखते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आपको। ट्वेंटी फाइव आपको कह रहा है एक्स स्क्वायर अनुपात वाई स्क्वायर का घन मूलानुपात क्या होगा, मतलब सब ट्रिप्लिकेट Ratio क्या होगा। घन मूलानुपात मतलब दिए गयों का घन मूल लेना। तो हम देख सकते हैं इनका घन मूल लेना एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर आपको दे रखा है, तो ले लेते हैं घन मूल। ये लीजिए, ये हो गया इनका घन मूल, ठीक है। जब यहाँ कुछ नहीं लिखते हैं, तीन की जगह कुछ नहीं होता तो वर्गमूल होता, स्क्वायर रूट होता, लेकिन तीन लिख दिया तो घनमूल हो गया। पर ऐसा तो कहीं ऑप्शन में दिख नहीं रहा है। तो देखिएगा जरा, घातांक का नियम लगाते हैं, लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स आपको क्या बोलता है कि अंदर कोई भी नंबर है, ठीक है, बाहर आपने कोई घात लगाई है, फॉर एग्जांपल पी लगाई है, मूल लगाया है सॉरी, तो इस मूल को अगर आप घात में लिखना चाह रहे हो तो लिख सकते हो एन की पावर वन अपॉन करके ये लिख दीजिए, तो वो घात और ये मूल बराबर है, एक ही बात। तो वही नियम यहाँ लगा लेते हैं। तो ये क्या है, कौन सा मूल है, ये घनमूल है, ठीक है, घनमूल है, इसका मतलब क्यूब रूट है। तो इसको मैं घात के तौर पर लिखूं तो कैसे लिख लूंगा, एक्स स्क्वायर, ये थ्री तो नीचे जाएगा, जैसे पी नीचे लिखा गया, तो टू बाई थ्री और ये वाई टू बाई थ्री, ये ऑप्शन में है, बिल्कुल है, कहाँ है, ऑप्शन नंबर चौथा। तो ये आपका आंसर हो गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स के बारे में।
मिश्रित अनुपात पूछ रहा है तो मिश्रित अनुपात का कंसेप्ट मैंने आपको बता रखा है, जो पार्ट फर्स्ट है उसमें क्या कुछ भी नहीं है। जैसे कि ये टू Ratio थ्री है तो इसको दो बटा तीन लिख सकता हूँ, इसको तीन बटा चार लिख सकता हूँ, इसको चार बटा पाँच लिख सकता हूँ और इसको पाँच बटा छः लिख सकता हूँ। तो जो अंश होते हैं, जो न्यूमरेटर होते हैं, उनका आपस में गुणा कर लो, और जो हर होते हैं, डिनोमिनेटर होते हैं, उनका आपस में गुणा कर लो। इसका मतलब दो, तीन, चार और पाँच, ऊपर वालों का आपस में गुणा हो गया और नीचे वालों का आपस में गुणा हो गया। ये निकल गया compound interest, sorry compound ratio या फिर मिक्स Ratio या फिर मिश्रित अनुपात जिसे हम कहते हैं। तो तीन इंटू चार इंटू पाँच इंटू छः कटने के लिए है जो काट लेते हैं। तो क्या कट रहा है, पाँच से पाँच, चार से चार, तीन से तीन, दो से छः गया तीन बार। तो मेरे पास बचा क्या, ऊपर एक और नीचे तीन, इसका मतलब एक अनुपात तीन। ऑप्शन दिख रहा है, बिल्कुल ऑप्शन दिख रहा है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, तीसरा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर twenty seven. Question number twenty seven आपको कह रहा है कि किसी संख्या का पिचहत्तर प्रतिशत दूसरी संख्या का चार बटा पाँच है तो उन संख्याओं का अनुपात क्या होगा। तो किसी संख्या का संख्या हमें नहीं पता, तो ये पहली संख्या हो गई, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका पिचहत्तर प्रतिशत सेवेंटी फाइव परसेंट, तो जैसा कि आपको पता है कि पिचहत्तर प्रतिशत को अगर मैं फ्रैक्शन में लिखूं तो वो कितना होता है, तीन बटा चार। तो नहीं पता है तो सेवेंटी फाइव का परसेंटेज हटाओगे, नीचे सौ लगाओगे, पिचहत्तर बटा सौ होगा। पिचहत्तर पच्चीस से तीन बार और नीचे वाला सौ पच्चीस से चार बार घटेगा, तब तीन बटा चार आ जाएगा। किसी संख्या का मतलब नहीं पता तो संख्या मान ली पहली है, उसका पिचहत्तर प्रतिशत मतलब तीन बटा चार, तो ये लीजिए इसका तीन बटा चार बराबर है किसके, दूसरी संख्या का चार बटा पाँच है, तो दूसरी संख्या मतलब ये रही सेकंड, इसका चार बटा पाँच है तो ये लीजिए इसका चार बटा पाँच। तो आपको क्या पूछ रहा है, उन संख्याओं का अनुपात, तो निकाल लेते, बहुत ही आसान है। पहली संख्या यहीं पर, दूसरी इधर भेज देते हैं क्योंकि Ratio लेना हमको, तो ये पाँच चार बटा पाँच यहीं पर रहेगा और ये जो थ्री बाई फोर है ये थ्री बाई फोर उधर चला जाएगा, तो फोर ऊपर जाएगा, थ्री नीचे जाएगा क्योंकि क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होगा, तो ये फोर ऊपर गया और ये थ्री आ गया नीचे, तो चार का चार से गुणा सोलह, पाँच का तीन से गुणा पंद्रह, तो आंसर आया सोलह अनुपात पंद्रह, जो कि ऑप्शन हमें दिख रहा है कौन सा, सोलह अनुपात पंद्रह। ध्यान से देखिएगा, तो उन संख्याओं का अनुपात क्या होगा, पहली और दूसरी का ही पूछा है, तो पहली हो गई तीन बटा चार, दूसरी का चार बटा पाँच है, ये पहली, ये दूसरी, ये चार पाँच, ठीक है, ये चार ऊपर और ये तीन नीचे, सोलह अनुपात पंद्रह होगा, पंद्रह अनुपात सोलह है तो वो तो होगा नहीं, तो आंसर होगा नॉट, मतलब इसको होना चाहिए था ऑप्शन को इस तरीके से कि नन ऑफ these, तो इस ऑप्शन को सही लिख लेते हैं हम।
तो ये ऑप्शन इस तरह से होना चाहिए था, नन ऑफ these मतलब इनमें से कोई नहीं, तो यही ऑप्शन जो है ये हमारा आंसर हो गया। हमारा आंसर सोलह अनुपात पंद्रह है, ये पंद्रह सोलह कह रहा है, गलत होगा, हमें पहली से दूसरी का निकालना है। तो पहली और दूसरी का अनुपात देखोगे तो सोलह अनुपात पंद्रह होगा, पंद्रह अनुपात सोलह तो दूसरी से पहली का है, लेकिन पहली से दूसरी का पूछा है तो सोलह अनुपात पंद्रह ही सही होगा, जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो फिर हम कर देंगे नन ऑफ these, मतलब इनमें से कोई नहीं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अट्ठाईस नंबर जो क्वेश्चन है उसे क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए। दो संख्याओं का योग आपको दे रखा है चालीस और उनका अंतर भी दे रखा है आपको चार, तो उन संख्याओं का अनुपात क्या होगा? आसान है, दो संख्याएं ए और बी मान ली जिनका योग है चालीस और जिनका अंतर है कितना चार। अब जैसा कि आपको पता है मैथमेटिक्स पे एक कंसेप्ट होता है, जब आपको दो वेरिएबल मतलब दो चर, उनका योगफल और उन्हीं का अंतर, दो वेरिएबल का टोटल और उन्हीं का डिफरेंस आपको दे रखा हो, और अगर आपको फर्स्ट वेरिएबल पहला चर निकालना हो तो इन दोनों को जोड़कर आधा कर दीजिए, और सेकंड वेरिएबल दूसरा चर निकालना हो तो इनको घटाकर आधा कर दीजिए, आंसर आ जाता है। तो ए निकालूं पहला नंबर, दोनों को जोड़ो और आधा करो, कोई दिक्कत नहीं। बी निकालना आपको दूसरा, तो दोनों को घटाओ और फिर आधा करो, तो पहला और दूसरा नंबर आ गया, लेकिन हमें तो अनुपात पूछा है, तो जब नंबर आ गया तो अनुपात भी आ जाएगा। तो नंबर है बाईस और अठारह, कट रहा है तो कटने के बाद ये कितना हो गया, तो ये आ गया आपके ग्यारह और नौ। ग्यारह और नौ ऑप्शन कौन सा हमारा दूसरा। ध्यान रखिएगा नौ ग्यारह नहीं होगा क्योंकि पहले और दूसरे की बात कर रहा है तो ग्यारह और नौ होगा, नौ ग्यारह तो दूसरा और पहला होगा। तो आंसर आ गया इलेवन Ratio नाइन। देखते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन। दो संख्याओं का आपको बोल रहा है अंतर तीस है और उनका अनुपात पांच ग्यारह है, तो वे संख्याएं क्या होगी? ऑप्शन से कर लो या फिर मेथड से कर लो, मेथड कोई ज्यादा बड़ा नहीं है, आसान सा है। दो संख्याएं हैं, अनुपात आपको दे रखा है पांच और ग्यारह, अंतर कितना है तीस है। तो अनुपात का नियम ही ये कहता है कि जो आपने ऊपर लिखा है उसी का अनुपात नीचे लिखो। तो ऊपर तो आपने तीस लिखा है जो कि अंतर है दोनों का, तो नीचे दोनों के अनुपातों का अंतर लिखो। तो पांच और ग्यारह का अंतर अगर मैं देखूं तो पांच और ग्यारह का अंतर कितना हो गया मेरे पास छह, तो नीचे छह लिख लो। गुणा में लिखो जो पूछा है, क्या पूछा है, दोनों ही संख्याएं पूछी है, तो पहली संख्या के लिए पांच से गुणा करेंगे क्योंकि उसका अनुपात पांच है, तो छह से ये गया पांच, कितना आ गया पच्चीस।
ये तो पहली संख्या निकल गई। दूसरी संख्या के लिए ये वापस लिखूंगा तो ये तो पांच ही आएगा। अब गुणा क्या करेंगे, जो दूसरी का अनुपात है कितना, ग्यारह, तो ये लीजिए ग्यारह, तो ये आ गया पचपन। तो नंबर पूछा था तो नंबर आ गया पच्चीस और पचपन, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर सेकंड। चलिए देखते हैं इस चैप्टर का और हमारे आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी, तीस नंबर जो है उसे तो देखिएगा क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थ्री जीरो थर्टी। देखते हैं। क्वेश्चन है आपके पास कि दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात पांच है, कोई दिक्कत नहीं, प्रत्येक में से नौ घटाया जाए तो उनका अनुपात बन जाता है बारह और तेईस का। तो बताइए पहली संख्या क्या होगी। चलिए तो देखते हैं, तीन अनुपात पांच है तो नंबर मैं कह सकता हूं थ्री एक्स और क्या फाइव एक्स, ये लिखने की भी जरूरत नहीं है, सीधा सीधा पता है। दोनों में से क्या किया है, नौ घटाया गया है, तो थ्री एक्स में से नाइन माइनस किया तो ये हुआ, और फाइव एक्स में से नाइन माइनस किया तो ये हुआ, तो जो आपका नया अनुपात आया वो अनुपात आया बारह अनुपात तेईस। अब यहां से x की वैल्यू निकाल लें और पहली संख्या पूछिए तो तीन से गुणा कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो निकालते हैं x की वैल्यू, तो कैसे करेंगे, गुणा ही कर लेते हैं। ट्वेंटी थ्री का अगर थ्री एक्स से करें या फिर आप गुणा ना करें, एक बार ऐसे ही रहने दे तो भी चल जाएगा। तो ट्वेंटी थ्री का इससे किया तो कितना हो गया, जैसे ये गुणा करें तो ये हो जाएगा तीन का तीन से नौ और बीस का तीन से कितना साठ, तो कितना हो गया सिक्सटी नाइन एक्स। फिर तेईस का नौ से कर लेते हैं, तो तेईस का अगर नौ से करेंगे तो तेईस का अगर दस से ही कर लें या फिर सीधा कर ही लो दस से, क्यों दिक्कत है। तेईस से दस से किया तो दो सौ तीस होता है, फिर दो सौ तीस में से आपको तेईस कम करना है तो दो सौ तीस में से आप तेईस कम करोगे तो वो दो सौ सात होगा। ठीक है, चलिए टू जीरो सेवन, बारह का पांच से कितना साठ एक्स और बारह का नौ से करना है तो एक सौ आठ। ये सिक्सटी नाइन है, ये सिक्सटी है, इधर लेकर आ जाओ नाइन एक्स हो गया। ये दो सौ सात है, उधर ले जाओ तो उधर एक सौ आठ में से माइनस हो जाएगा, तो टू जीरो सेवन है और ये वन जीरो एट है, तो नाइन्टी टू ये और ये सेवन हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा नाइन्टी नाइन। तो वैल्यू आ गई एक्स की कितनी, ग्यारह। तो आपको क्या पूछा था, पहली संख्या पूछा था, तो तीन का एक्स से मतलब थर्टी थ्री हमारा आंसर होगा, जो कि ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा, पहला। यही अगर आपको दूसरी संख्या पूछता तो पांच का एक्स से गुणा करते तो पांच का एक्स से पांच इंटू ग्यारह करते तो कितना होता पचपन। तो ये था हमारा चैप्टर Ratio and Proportional, अनुपात एवं समान अनुपात। बात करेंगे नए चैप्टर की नए वीडियो में, तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.